हाय दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम पैसों में बहुत ही टेस्टी सा Oreo shake. चलिए बनाना शुरू करें। ये देखिए, मैंने दस रुपये वाला जो ओरियो बिस्किट आता है ना, वो ले लिया। नॉर्मली शॉप पे आपको इजी वे में मिल ही जाएगा। चलिए इसको डायरेक्ट हम ग्राइंडर जार में ही निकाल लेते हैं, फिर इसमें ही ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए, इसमें पाँच बिस्किट निकलते हैं, उनमें से एक बिस्किट मैं अभी डेकोरेशन के लिए अलग कर लेती हूँ, बाकी चार बिस्किट से हम शेक बनाएंगे। देखिए, वैसे भी गर्मियाँ आ गई हैं तो आप न्यू न्यू कुछ ठंडा ठंडा पीने का ट्राई करेंगे तो ये शेक ट्राई कीजिएगा। बहुत कम प्राइस में बहुत ही टेस्टी सा शेक लगता है और इसमें मैं कुछ भी एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट यूज़ नहीं करने वाली हूँ। तो देखिए, इसमें ये हमने डाल दिया, इसके साथ ही मैं बर्फ़ यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको आइस ज़्यादा ठंडा नहीं पीना है तो स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही मैंने देखिए एक ग्लास दूध ऐड किया है और एक चम्मच मैं इसमें चीनी ऐड करने वाली हूँ, क्योंकि ऑलरेडी हमारे बिस्किट मीठे होते हैं तो इसलिए मैं सिर्फ एक चम्मच ही यूज़ कर रही हूँ। अगर आप ज़्यादा मीठा चाहते हैं तो आप ज़्यादा चीनी भी यूज़ कर सकते हैं। तो मेरा जो दूध है उसमें बिल्कुल पानी ऐड नहीं किया था मैंने, तो इसलिए मैं एक कप पानी और अलग से ऐड कर देती हूँ, चिल्ड पानी है। अब इसको हम ग्राइंड कर लेते हैं। नॉर्मली जैसा हम ग्राइंड करते हैं बिल्कुल बारीक शेक की तरह इसको ग्राइंड कर लेंगे। देखिए, चेक कर लेते हैं, कलर तो आ चुका है, खोल के देखते हैं कैसा तैयार हुआ है। देखिए, ये बढ़िया सा शेक तैयार है। चलिए अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो हमने देखिए ग्लास लिया है। सबसे पहले देखिए मेरे पास हर्षी सिरप रखी थी, इसलिए मैं थोड़ा इस ग्लास को डेकोरेट कर लेती हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। ये देखिए, हमने इस ग्लास को अच्छे से डेकोरेट कर लिया है। अब इसके अंदर हम हमारा शेक निकाल लेते हैं। सबसे पहले इसमें बर्फ़ डालेंगे। अब इसके अंदर हम हमारा शेक ऐड कर देंगे। वैसे आपका फेवरेट शेक कौन सा है ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं अगला वीडियो वही है डालूंगी जो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आपका फेवरेट कौन सा शेक है, और कुछ डिफरेंट रेसिपी हो तो वो भी शेयर कीजिएगा, मैं ज़रूर अपने चैनल पे दिखाऊंगी। देखिए अभी हम देखिए मेरे पास आइसक्रीम भी रखी थी, पाँच रुपये वाला वाडीलाल का जो आता है कप वो रखा था, तो मैंने ऐड कर दी है। अगर आपके पास नहीं है तो आप ऐसे ही आइस डाल के पी सकते हैं, बहुत ही यम्मी लगेगा। लेकिन मेरे पास रखी है इसलिए मैं यूज़ कर लेती हूँ। ये मैंने आइसक्रीम यूज़ कर ली है। अब देखिए ये जो लास्ट में हमने बिस्किट था ना, वो इस पर थोड़ा सा ग्रेट करके इस तरीके से कर देते हैं डेकोरेशन के लिए। डेकोरेशन का एज ए पार्ट है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना, इसलिए थोड़ा सा हम इसको यूज़ कर लेते हैं और साइड में इस बचा हुआ बिस्किट इस तरीके से लगा देते हैं। और ये देखिए अब ये बढ़िया सा मिल्क शेक बनकर तैयार है। अब इसमें स्ट्रो रखी है तो वो भी लगा ही लेते हैं। तो देखिए इसमें इस बाकी चीज़ें जो मैंने स्किप करने के लिए बताई है वो कर सकते हैं। और दस रुपये में बढ़िया सा मिल्क शेक बनकर तैयार है।